हेलो एवरीवन तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ गोभी की एक ऐसी नई और अनोखी रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। गोभी खाना सभी को बोरिंग लगता है, लेकिन इस तरीके से अगर आपने गोभी एक बार बना लिया ना तो हफ़्ते में दो से तीन बार तो आप इस तरीके की gobhi ki sabji बनाना पसंद करोगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो यहाँ पर 250 ग्राम हम गोभी लेंगे तो हमने फूल गोभी लिया। इसे अच्छी तरीके से गर्म पानी से वॉश करेंगे। वॉश करने के बाद में फिर इसके इस तरीके के छोटे छोटे फूल में हम तोड़ लेंगे। फिर एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें है तो गोभी डालेंगे हम और इसमें थोड़ा सा वाटर डालेंगे लगभग टू टेबल स्पून और इसे एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो जितनी ज़्यादा हमें सब्ज़ी बनाना है उस हिसाब से हमें गोभी का पेस्ट बनाकर रेडी करना है। तो आप इस तरीके से गोभी का पेस्ट बनाएंगे और पाँच से दस मिनट इसी तरीके से छोड़ देंगे। तब जो गोभी के अंदर जितना भी हमने वाटर इस्तेमाल किया ये अलग हो जाएगा और उसका पेस्ट अलग हो जाएगा। तो ये पेस्ट जो है तो एक कटोरी में हम निकाल देंगे। अगर आपको फेंकना हो तो फेंक भी सकते हैं, वरना कोई और चीज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सारा पानी निकालने के बाद में इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे, वन पिंच जो है तो बेकिंग सोडा डालेंगे। जो हम बेकिंग पाउडर यूज़ करते हैं यानी केक वगैरह में, वो वाला हमें बेकिंग सोडा यूज़ करना। इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब यहाँ पर सौ ग्राम हम राइस फ्लावर यूज़ करेंगे। अगर आपके पास में राइस फ्लावर ना हो तो आप बेसन भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा करके हमें राइस फ्लावर यूज़ करना है, क्योंकि हम एकदम यूज़ करेंगे ना तो इसमें जो है ना लम्स पड़ने का डर लगता है। तो इस तरीके से हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके राइस डालेंगे और मिक्स करते रहेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना हो। जो राइस होता है इससे बहुत ही जल्दी जो है तो गुठलियाँ बन जाती है, इसलिए ज़रा सा एहतियात से करें, वरना एक बार लम्स पड़ जाते तो जल्दी नहीं खुलते। तो यहाँ पर जो है तो हमारा ये बैटर रेडी। अब एक हम प्लेट लेंगे, इससे ऑयलिंग कर लेंगे, यानी ऑयल से थोड़ा सा ब्रश से ग्रीस कर लेंगे और इसमें जो है तो ये डाल देंगे। अब एक कढ़ाई लेंगे, उसमें एक छन्नी रखेंगे और कढ़ाई में हमने वन गिलास वाटर लिया और छन्नी में ये जो है तो प्लेट रख देंगे। इसे दस मिनट तक हम बॉईल करने के लिए रख देंगे। तो देखिएगा दस मिनट हो चुके थे और हमने फुल फ्लेम पर इसे बॉईल किया था। अब इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। अब इसका हम मसाला बनाएंगे। उसके लिए हम एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें एक मीडियम साइज़ की अनियन डालेंगे, थोड़ा सा हम ऑयल डालेंगे, वन टीस्पून जितना, वन टेबल स्पून भरकर पीनट डालेंगे और इसे अच्छे तरीके से जो है तो रोस्ट होने देंगे। तो बहुत ज़्यादा भी रोस्ट नहीं होने देना, लेकिन इसका कच्चापन निकल जाए उतना हमें रोस्ट करना है। एक मीडियम साइज़ का टोमेटो लेंगे, उसे मोटा मोटा काट लेंगे, ऐसा कोई बारीक बारीक नहीं काटना, मोटा मोटा ही काटना है। और फिर इसमें वन टीस्पून जो है तो धनिया डालेंगे और इन सारी चीज़ों को तीन से चार मिनट अच्छे तरीके से हम पहले तो रोस्ट कर लेंगे, ताकि जो है तो धनिया भी अच्छे तरीके से क्रिस्प हो जाए और ये सारी चीज़ों में जितना भी कच्चापन है वो सारा निकल जाए।
अब एक क्या करेंगे, हम बोल लेंगे, उसमें ये अच्छी तरीके से पक चुके हैं तो निकाल लेंगे। अब एक मिक्सी का जार लेंगे और मिक्सी में इसे एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो एकदम फाइन पेस्ट ना बने तो हम इसमें वन टेबल स्पून वाटर डालेंगे और फिर पेस्ट बनाएँगे। और अगर इसी तरीके से पेस्ट बन जाता है तो बगैर वाटर के भी अच्छे तरीके से हम पीस लेना है। यहाँ पर अच्छे तरीके से हमने पीस लिया, इसे भी साइड में रख देंगे। अब गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक पैन रखेंगे, पैन में डालेंगे टू टेबल स्पून ऑयल और ऑयल डालने के बाद जो हमने मसाला पीस करके रखा है ना, ये भी डालेंगे और फुल फ्लेम पर इसे हम फ्राई करेंगे। इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। ऐसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और अच्छा फ्राई करेंगे। तो हमें इतना नहीं भूनना कि इसका मॉइस्चर सारा जल जाए, बस इसमें थोड़ा बहुत मॉइस्चर रहना चाहिए। लगभग तीन से चार मिनट हम इसे भूनेंगे। अब इस टाइम पे है तो ज़्यादा ये भुना भी नहीं और ज़्यादा कच्चा भी नहीं, इसमें मॉइस्चर भी है। अब इस टाइम पे हम क्या करेंगे, इसमें हाफ टी स्पून हल्दी डालेंगे। अगर आपने मॉइस्चर पूरा पका लिया है, एकदम भून लिया है, तो इसमें फिर टू टेबल स्पून वाटर इस्तेमाल करें। और अगर हमने जैसा बताया उसी तरीके से करेंगे तो वाटर डालने की ज़रूरत नहीं। वन टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, नमक डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार। अब यहाँ पर ज़्यादा चटपटा बनाने के लिए वन लेमन का जूस हम इस्तेमाल करेंगे। वन लेमन का, यानी लेमन ना हो आपके पास तो हाफ कप दही यूज़ करें, दही ना हो तो आमचूर पाउडर यूज़ करें, और आमचूर पाउडर भी ना हो तो विनेगर तो हर किसी घर को रहता है, तो वन से टू टेबल स्पून विनेगर यूज़ कर लें। अब इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। तो देखिएगा इसे हमने ज़्यादा मॉइस्चर इसका पकाया नहीं है ना, तो जो मसाला है तो अपने मॉइस्चर में ही अच्छे तरीके से भून करके रेडी हो जाता है। और आप अगर मसाले को ज़्यादा भून लेंगे तो फिर आपको इसमें मॉइस्चर डालने की यानी टू टेबल स्पून वाटर डालने की ज़रूरत पड़ेगी। अब इसे अच्छे तरीके से भूनने देंगे। टू टेबल स्पून जो है तो इसमें धनिया पत्ता हम डालेंगे, एकदम बारीक काट करके हमें डालना है। इसे भी अच्छे तरीके से मिक्स करना है। अगर आपको ये gobhi ki sabji एकदम सूखी हुई खाना है तो आप इस टाइम पे जो गोभी का हमने बनाकर जो रखा है तो उसके पीसेस कर लेंगे और इससे में पका लेंगे। और अगर आपको ग्रेवी वाला चाहिए तो इसमें हम वन कप पानी डालेंगे। तो हमें ग्रेवी वाला चाहिए, हमें सूखा नहीं चाहिए ना, तो हम यहाँ पर वन कप वाटर डालेंगे। वाटर को अच्छी तरीके से पकने देंगे स्लो फ्लेम पर, तब तक ये पकता है तब तक के जो हमने गोभी का जो ना ये बनाकर रखा है ना सब्ज़ी, तो उसे कट कर लेंगे। तो इस तरीके से कट करेंगे, एकदम पनीर जैसे दिखते हैं ये इसके जो पीसेस है तो, और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो ज़रूर इस रेसिपी को एक बार ट्राई कीजिएगा। तो अभी ये एकदम गर्म ही है तो ये थोड़े चिपचिपे है, जैसे जैसे ये ठंडा होएगा ना तो ये चिपचिपा ज़रा भी नहीं रहेगा ये। तो आपके पास अगर टाइम हो तो थोड़ी देर पहले बना कर रख दिया हमने, एकदम गरम गरम में इसे कट कर लिया, तो भी इसके पीसेस बहुत ही बढ़िया और यूनिक बनकर रेडी होते हैं। तो यहाँ पर हमारी जो ग्रेवी है बढ़िया तरीके से पक चुकी है। अब हमारा जो गोभी का सब्ज़ी है ये भी हम इसमें डाल देंगे और पाँच से सात मिनट अच्छे तरीके से हम पकने देंगे। बस पाँच से सात मिनट पकने देंगे क्योंकि सारी चीज़ें अच्छी तरीके से पक चुकी है। इसे भी हमने गोभी को भी अच्छी तरीके से बॉईल किया है तो ये भी पक चुका है और सारे मसाले वगैरह भी बढ़िया तरीके से हमने भून करके रेडी किए। बस पाँच से सात मिनट हम मीडियम फ्लेम पर इसे पकने देंगे और फिर सर्विंग डिश में सर्व करेंगे। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से हमारी जो गोभी की नई और यूनिक सब्ज़ी है ये पक चुकी है। अब हम गैस का जो है फ्लेम है तो बंद कर देंगे और एक सर्विंग डिश लेंगे और इसे सर्व करेंगे। आप रोटी हो, नान हो, पराठे हो, किसी के भी साथ में या राइस हो, इसके साथ में भी आप इसे एंजॉय कर सकते हो। बहुत ही लाजवाब और बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी बनकर रेडी होती है। तो ज़रूर एक बार इस सब्ज़ी को आप ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी। तो यहाँ पर हमारी सब्ज़ी रेडी है। अब एक सर्विंग डिश लेंगे, इसमें सर्व करेंगे, जिससे कि ये और भी ज़्यादा दिखने में खूबसूरत लगे। जितनी recipes दिखने में खूबसूरत लगती है तो खाने में भी और ज़्यादा मज़ा आता है। तो देखिए गाइज़ ये सब्ज़ी कितनी बढ़िया और अनोखी दिख रही है। तो आई होप गाइज़ आपको ये सुपर डिलीशियस गोभी की नई सब्ज़ी की रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ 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 लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाला हर अमेजिंग से वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो वीडियो वॉच करने के लिए शुक्रिया गाइस। तो चलिए फिर हम अपने नेक्स्ट रेसिपी में मिलते हैं। तब तक के लिए bye bye, take care and अल्लाह हाफिज़।